नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों आइए आज के कच्चे कर्मचारियों से जुड़ी कुछ खबरों को जान लेते हैं, कहां से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर आज ले लेते हैं रेवाड़ी भास्कर से। यहां पर देख सकते हैं, मांगों को लेकर बिजली निगम कर्मचारियों ने 2 घंटे का दिया सांकेतिक धरना। तो दोस्तों यहां पर बिजली कर्मचारी सांकेतिक धरना दे रहे हैं। इनकी प्रमुख मांग है कि इनकी जो कटी हुई सैलरी है दोस्तों उसको वापस किया जाए, दुरुस्त किया जाए। क्यों कट गई? क्योंकि दोस्तों जो हाजिरी लगाने वाला कैंडिडेट था, जो कर्मचारी था, उसने गलत हाजिरियां भर दी, जिस वजह से यहाँ पर कर्मचारियों को नुकसान हो रहा है। तो इन्होंने मांग की है कि इनकी जो भरपाई की जाए और इनकी जो गलती हुई है उसको दुरुस्त किया जाए और कर्मचारी को भी एक तरह से उसको जिम्मेदार ठहराया जाए। अगर इनकी मांगें नहीं मानी गई तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने ऐसी कार्यालय पर धरना प्रदर्शन करने की भी बात बोली है रेवाड़ी के अंदर। दोस्तों अगली खबर देख लीजिए, यहाँ पर कर्मचारियों को 4 माह से नहीं मिला है वेतन। तो बूस्टर ऑपरेटर दोस्तों यहाँ पर परेशान है। नाबार्ड परियोजना के तहत जो बूस्टर ऑपरेटर लगे हुए हैं इनकी दोस्तों 4 महीने से सैलरी नहीं मिली है, जिस वजह से इनके पारिवारिक जो आर्थिक हालात हैं वो खस्ता हो गए हैं। कर्मचारी ने यहाँ पर आरोप लगा है कि कर्मचारियों के पीएफ व ईएसआई में ठेकेदार व जो अधिकारी हैं मिलकर गबन कर रहे हैं। यहाँ पर सरकार ने 1 नवंबर 2021 से ठेका प्रथा समाप्त कर दी है, लेकिन बावजूद उसके इनको जो है दोस्तों इनको दोबारा से इनके लिए ठेका एक तरह से दे दिया गया, जबकि ये उससे खुश नहीं थे। तो ठेकेदार 1 मई 2022 से दोबारा से ठेकेदार को ठेका दे दिया। यहाँ पर कर्मचारी इसके भी विरोध में दिखाई दे रहे हैं। सिरसा में भी कुछ ऐसे ही हालात है दोस्तों। यहाँ पर बूस्टर ऑपरेटरों के इन्होंने यहाँ पर मांग की गई है। देख लीजिए यहाँ पर kache karmchariyon को पक्का किया जाए और साथ में जो खाली पद है उनको नियमित पदों से भरा जाए। और यहाँ पर इनकी जो बेसिक ज़रूरतें हैं वो भी नहीं पूरी की जा रही हैं। जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कि इनको वर्दी जूते के जो पैसे मिलते हैं वो भी नहीं दिए जा रहे हैं, चैम्बरों की मरम्मत करवाई जाए, LTC वगैरह और कुछ जो अन्य परेशानियाँ इनकी वो चली हुई हैं, व्यक्तिगत परेशानियां हैं वो कर्मचारियों की दूर नहीं की जा रही हैं, जो हर कर्मचारी के लिए मतलब अलग अलग जगह पर जहां पर वो काम करे उसके हिसाब से होती हैं। तो PWD mechanical कर्मचारी दोस्तों यहां पर प्रदर्शन कर रहे हैं। अगली खबर देख लीजिए, यहां पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कल दोस्तों यहां पर एक बड़ा जलसा किया है और जलसे में यहां पर अपनी उपलब्धियां गिनवा रहे थे। तो उन उपलब्धियों में दोस्तों कौशल रोजगार निगम की भी एक उपलब्धि गिनवाई गई। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री साहब ने कहा कि kaushal rojgar निगम जो है दोस्तों बनाया गया है। अब सरकारी विभागों के कच्चे कर्मचारी, सरकारी विभागों में कच्चे कर्मचारियों की भर्ती भी इसके द्वारा की जाएगी। तो एक उपलब्धियों में गिनवाया जाने लगा है कौशल रोजगार निगम का गठन भी। अगली खबर देख लीजिए, यहाँ पर आंगनबाड़ी वर्कर 10 को कैथल में मंत्री के निवास पर करेंगे प्रदर्शन। तो आंगनबाड़ी वर्कर दोस्तों अपनी मांगों लेकर प्रदर्शन लगातार कर रही हैं। तो अब 10 तारीख को यानी कि 10 सितंबर को इन्होंने जो मंत्री के मकान का एक तरह से घेराव करने के लिए बोल दिया। 3 महीने से ज़्यादा हो गए हैं इनको दोस्तों यहाँ पर जो बेसिक सुविधाएं नहीं मिल पा रही हैं, इनको ड्रेस वगैरह का जो भत्ता मिलता है वो भी नहीं मिल पा रहा है, जो फंड मिलता है अलग से वो भी नहीं मिल पा रहा है, जो प्रमोशन होती है वो भी नहीं मतलब उसके लिए लेटर भी जारी नहीं किया जा रहा है, जिस वजह से कर्मचारियों में यहाँ पर रोष है। और इनके 339 जो कर्मचारी हैं उनको भी बहाल नहीं किया जा रहा है। तो कर्मचारियों में यहाँ पर रोष बढ़ता जा रहा है। तो आज की लास्ट खबर देख लीजिए यहाँ पर करनाल भास्कर से, कंप्यूटर लैब अटेंडेंट 10 सितंबर को करेंगे राज्य कार्यकारिणी की बैठक। तो दोस्तों लैब अटेंडेंट 3 से 9 सितंबर तक विधायकों को देंगे ज्ञापन। तो 3 से 9 सितंबर तक दोस्तों जो सत्ता पक्ष के विधायक उनको ज्ञापन देने के इन्होंने यहाँ पर प्लान बनाया है। तो लगभग इनको 39 दिन हो गए हैं प्रदर्शन करते हुए अपनी मांगों को लेकर। दोस्तों यहाँ पर 16 अगस्त को जो इनकी मीटिंग हुई थी उसमें बोला गया था कि इनकी जल्द ही मुख्यमंत्री साहब से मुलाकात करवा दी जाएगी। दोस्तों इनको लिखित में आश्वासन दिया गया था एडीसी साहब के द्वारा, लेकिन लिखित आश्वासन भी एक तरह से यहाँ पर सिर्फ झांसा ही निकला। तो यहाँ पर अब तक इनका मुख्यमंत्री से जो है मुलाकात नहीं करवाई गई है। तो इन्होंने यहाँ पर आरोप लगा है कि मुख्यमंत्री से मिलने के लिए भी अब आंदोलन करना पड़ रहा है। तो 3 से 9 सितंबर तक ये विधायकों को ज्ञापन देंगे और उसके बाद अगले दिन 9 सितंबर के बाद यानी कि 10 सितंबर को ये जो है बड़ा प्रदर्शन करने जा रहे हैं सड़कों पर। दोस्तों तो ये थी सारी की सारी आज के कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.